क्या पवन सिंग के करीबी ही बने हैं पवन सिंग के दुश्मन इसका खुलासा तो कई बार अक्षा सिंग लगातार इंजिनों कर रही है कि पवन सिंग इतने बुरे नहीं है जो सो कॉल उनके चम्चे है उन्होंने उनको भड़का के रखा है पवन सिंग अपना दिमाग तो यूज ही नहीं करते जी हाँ इसका खुलासा एक बार नहीं अक्षरा ही नहीं कई लोगों ने भी किया है कि पवन के जो करीबी होते हैं वही पवन के लिए खड़ा खोद रहे हैं और पवन ये समझ ही नहीं पाते कि वो है कौन इन दिनों मीडिया में एक कॉल रिकॉर्डिंग काफी वाइरल हो रही है कॉल रिकॉर्डिंग में तीन लोग है और तीनों पवन सिंग के करीबी हैं और इन तीनों ने पवन सिंग के इस हालात पर इतनी जादा चुटकिया ली हैं जिसे सुनने के बाद हैरानी होती है कि पवन सिंग ऐसे लोगों के बीच कैसे रह सकते हैं जो कि उनके बरबादी का जश्न मना रहे हैं जी हां बनते तो ऐसे लोग पवन सिंग के हिमायती हैं लेकिन उनके पीठ पीछे ही उनकी लिए खड़ा खोदने से पीछे भी नहीं हटते उनकी तबाही पर आज वो हस रही हैं वो नहीं चाहते कि पवन सिंग और अक्ष्रा सिंग का मसला हल भी हो पवन सिंग को जानने वाला हर एक बंदा कहीं न कहीं पवन की तारीफ ही करता है और एक शब्द उनके लिए सभी कहते हैं कि पवन सिंग भोले हैं वो जल्दी ही सब पे यकीन कर लेते हैं सभी पे विश्वास कर लेते हैं मदद भी वो ऐसे ही करते हैं लिकिन क्या आपको लगता है कि भूचपूरी इंडस्ट्री में जितने ये कहते हैं कि श्रोतागण उनके भगवान है वो रियालिटी में ऐसा मानते हैं कि श्रोतागण उनके भगवान है पवन सिंग बड़े ही जमीन से उठे हुए इंसान है या यू कहले भोचपूरी के जो तीनो सुपस्टार है वो बड़े ही जमीन से उठे हुए आज वो फर्स से अर्ष की दूरी ऐसे ही नहीं तै किये है बड़ी मेहनत बड़ी जद्दो जहद रही है इस सफलता में लेकिन आज अपने पीछे एक चम्चो की बहुत बड़ी फौज खड़ी करके अपने आपको बड़ा नहीं कहा जा सकता आज कहीं न कहीं पवन और अक्ष्रा के जो रिस्ते बिगड़े हैं वो इन चम्चो की वज़े से ही बिगड़े हैं अक्ष्रा ने सीधे सीधे अपने हर एक इंटर्व्यू में पूरी तरह से पवन को तहमत नहीं लगाई है उन्होंने पहले शुरुवात ही अपने इंटर्व्यू से ऐसे की कि इनके सो कॉल चम्चो ने जिन्हें ये पसंद नहीं है कि अक्ष्रा सिंग आगे बढ़ रही है और कही न कही अक्ष्रा सिंग और पवन सिंग के विवाद में इन्ही चम्चो का हाथ है जो आज कल पवन सिंग के करीबी है जो पवन सिंग के रुत्वे शोहरत दौलत का नाजायस फायदा उठा रहे हैं और पवन सिंग को कई भ्रमों में रखे हुए हैं जरूरत है पवन सिंग को आखे खोलने की और ऐसे लोगों को अपने इर्दगीर्द रखने की जो उनके अच्छे और बुरे दोनों को समझा सके वो कहते हैं ना निंदक नियरे राखिये आंगन कुटी छवाय ठीक उसी तरह वैसे पवन दूत पीते बच्चे तो हैं नहीं कि उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है हाँ कही न कहीं फॉल्ट तो पवन सिंग की होगी तभी तो अक्षरा सिंग जैसी इतनी बड़ी सुपस्टार ने उन पर इतना बड़ा तोहमत लगाया है लेकिन आप अक्षरा का हर एक इंटरिव्यू उठाके देख लीजी अक्षरा सिंग ने सीधे तोहमत पवन सिंग पर नहीं लगाई है कहीं न कहीं अक्षरा सिंग ये जानती है कि पवन सिंग किस किसम के इंसान है इसलिए शायद वो हर बार ये कह रही है कि पवन सिंग जिन लोगों के बीच घिरे हैं वो लोग उनका नाजायस फायदा उठा रहे है जिस तरह से पवंद सिंग के करीबियों की कॉल रिकॉर्डिंग मीडिया में फैली है उसे देखकर यही लग रहा है कि हो सकता है अगर ये कॉल रिकॉर्डिंग सही है तो जिसकी पुस्टी हम भी नहीं करते अगर ये सही है तो सही मानिए पवन सिंग ने अपने करीबियों में ही अपनी बर्बादी का रास्ता ढों लिया है भोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं हुए